एलो एवरिवन तो यार आज मैं आप लोगों को डेली के टॉप के मेडिकल कॉलेजिस के बारे में बताना चाहता हूं जिनके अंदर एड्मिशन लेना सब का सपना उता चाहिए आपको इसे भी कोर्स की भी बात करो MBBS के अलावा भी बहुत सारे कोर्सी ये कॉलेजिस आपके ओफर करवाते हैं और डेली आपको बहुत अच्छी जगह है एजुकेशन का लेवल बहुत जबरदस रहता है तो यहां के टॉप के मेडिकल कॉलेजिस में आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाले वीड में आ सकती है और आपका भी बेनिफिट होगा तो अब मैं वीडियो को फटा फटे करता हूं स्टार्ट जिसके अंदर मैं मेडिकल कॉलेजिस बताने वालों डेली के टॉप 10 सो सबसे पहले बच्छों हम बात करते हैं यार मतलब नाम ही काफी है इंस का तो कि एंस डेली कॉ को मैं एंट्रेंस एक्जाम को सा होता है अगर मैं में बात करने वालों यहां पर एंट्रेंस एक्जाम नीट है सीट्स 107 बहुत कम सीट्स होती है और फीस जो अकाडमिक फीस है यहां की 1628 रुपीज मतलब गवर्मेंट कॉलेजिस यहां पर आना यार यह तो ड्रीम है एक सब बच्चों की ड्रीम होती है जो भी नीट का एक्जाम देता है करना चाहता है इंडिया में तो उसके लिए ड्रीम है आपका एमस का कॉलेज यह होगा फॉर्स बैस कॉलेज मॉलाना अजाद मेडिकल कॉलेज टॉप कॉलेज अगें टॉप नॉच कॉलेज गवर्मेंट इसकी कॉलेज टाइप है गॉर्मेंट अगें एंट्रेंस एक्जाम नीट सीट्स टू फिफ्टी है और इसकी फीस है आपकी 2445 रुपीज यह इनकी फीस होती है यार क्या ही होती है मतलब आपको तरीकी से गोड ले लेते हैं यह लोग उसके बाद मंतली फीस भी इनकी 500-600 पर रहती क्या है यार इतना तो आप लोग अपने महीने में खाने पीने महीने में एक मूवी देखने जाओगे और बाहर फिर आउटिंग करोगे इतना एक बारी में खतम कर देते हो इतनी इनकी मंतली फीस होती है और आगे बाद करते हैं नेक्स्ट इस यूनिवर्स्टी क मतलब आप लोग लाइफ रहने वाली है कॉलेज लाइफ आगे भी सब कुछ से क्योर रहता है आगे बात करते हैं लेडी हाडिंग के कॉलेज आपका गल्स कॉलेज है कॉलेज टैप अगें गवर्मेंट है एंट्रेंस एक्जाम इनका नीट ही होगा सीट्स टूंडड़ है इतने मतलब क्या है इतने जाधा कि अप्लिकेशन फर्म होते हैं इतना सारी जिसके जो आप फिल करते हो दैंकम्स वर्दमान महाविर मेडिकल कॉलेज यह बहुत अच्छा कॉलेज है कुछ स्टुदेंट्स को मतलब काफी सारे स्टुडेंट्स को और कॉलेज नहीं बता हो अंदर इंसिटीट ऑफ एंशन आर यह बहुत जबर जबर रहता है टाइप इसकी सुसाइटी है में इसे एक ट्रस्ट काइंड ऑफ होता है इनका और उसके त्रूफ फंड्स आते हैं और आपकी फीस लेकिन कमी रहती है तो वह भी कही है आप लोगों के लिए मतलब बहुत साइंसिस बच्चों जिसका इंट्रस्ट थोड़ा आर्मी की साइड है मतलब देश सेवा के लिए आपके अंदर यह विल है कि हमें ऐसा कुछ करना है तो वही ना हाउस दा जोश वाली बात तो कॉलेज टाइप इसका ट्रस्ट है मतलब आर्मी समालती है इसको एंट्रंस अ हर किसी का बैकरण्ड अलग अलग होता है किसी के लिए फीस बहुत जब जादा हो सकते हो तो आप वर वाले टॉपर वाले कोलेजने कर सकते हो विम्तों और 2 इंटिकल subscribe Nationalecschaft बहुत जादा उपर जाने वाला बहुत जबर्दस फैसिलिटी इंफ्रसक्ट्ट्ट्ट्र सब कुछ बहुत अच्छा फैकल्टी अनौल तो यह जाएगा उपर गवर्मेंट टाइप और कॉलिश टाइप गवर्मेंट एंट्रस एक्जाम नीट है इसकी वह हंड्रड़ है फीस की 4.5 लाक है जो अफोर्ड कर सकता है कुछ लोग होते हैं जो यह नहीं अफोर्ड कर बहुत सारे लोग है जो प्लाइब नहीं तो आप बात करते हैं डॉक्टर बावश साहिव अम्बेट कर मेडिकल कॉलेज अगें गॉवर्मेंट टाइप कॉल कुछ भी नहीं है फीस आगे बात करते हैं इसकी वन लैक वन थाउजन यार अगें यह भी बहुत ज्यादा फीस नहीं हैं भी डॉक्टर बन रहो आप लोग उसके बाद क्या-क्या अचीव नहीं कर सकते आप लोग तो डॉक्टरी बनना ही खुद एक बहुत बढ़ी अची कॉलिज टाइप गवर्मेंट हैं एंट्रेंस एक्जाम अगें नीट होगा सीट फिफ्टी से सिक्स्टी हैं फीस की फिफ्टी थाउजन से एक्टी थाउजन के बीच में रहती है थोड़ा थोड़ा एयर क्राइटीरिय बगरा चेंज रहता है फीस टॉक्टर ऊपर नीचे करेंगा सो पढ़ते रहें इन कॉलिजिस के लिए एम करें अल्द वेस्ट पूम माई साइट बाइबाया टेक क्योड पाइड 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 झालि भाइड बहुक्त झालि कुलिफड कि अल्द गयोपिग पाइड पाइड खाइड क्योप्ट पाइड पाइड बाइड बाहर बीचे हैं झालिग अven